हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सब वन वर्ड पढ़ेंगे, वन वर्ड की वीडियो लेके आए हैं। आज हम लोग वन वर्ड पढ़ेंगे, इसमें हम थर्टी वन वर्ड पढ़ेंगे। इसके पहले मैंने एक वीडियो अपलोड कर दिए हैं वन वर्ड से, अगर आपने अभी तक वॉच नहीं किया है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर वॉच कर लीजिएगा। और आज हम सेकंड पार्ट लेके आए हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का। ओके, इसमें हमने थर्टी क्वेश्चन रखे हैं। इसमें आप लोग लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने स्कोर इसमें गेन किए हैं। Okay, so let's begin. A person who loves wealth and spends as little money as possible. मतलब यहाँ पे क्या कर रहा है कि एक व्यक्ति जो वेल्थ से प्यार करता हो, धन से प्यार करता हो और जितना संभव हो सके उतना कम खर्च करता है, उसे क्या बोलते हैं? क्रमेजन या मनी ग्रैबर या स्क्रिम्प या माइजर। क्रमेजन जो होता है इसका मतलब भी होता है कंजूस, और मनी ग्रैबर मतलब होता है <clears throat> पैसा पकड़ने वाले, स्क्रिम्प मतलब होता है बचत करने वाला, माइजर मतलब भी होता है कंजूस। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। ओके, मतलब अ पर्सन जो वेल्थ से प्यार करता हो और जितना संभव हो सके उतना अधिक कम खर्च करता हो, तो वहाँ पे हम क्या बोलेंगे? माइजर। ओके, क्रम ओके, ये जो क्रमेजन है ना इसका मतलब कृपण भी होता है, तो याद रखिएगा। ओके, कृपण, कंजूस, बट यहाँ पे हमारा जो आंसर होगा वो डी ही होगा। Next, state of anxiety or dismay causing mental confusion, मतलब मानसिक उलझन की स्थिति, चिंता या निराश का कारण क्या कहलाता है? कॉन्स्ट्रिक्शन या सॉरी कॉन्स्टर्नेशन या कॉन्सेंट्रेशन या कॉन्ट्रैक्शन। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो आपका होता है कॉन्स्ट्रिक्शन मतलब होता है संकुचन करना, और कॉन्सेंट्रेशन मतलब होता है घबराहट, कंसंट्रेशन पता ही आप लोगों को, कॉन्ट्रैक्शन मतलब होता है संकुचन। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर जो हो जाएगा, करेक्ट आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा, consternation. Okay, next, a person who is fluent in two languages. यहाँ पे क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति जो दो भाषाओं में धारा प्रवाह है, फ्लुएंट है, दोनों भाषाओं में वो बहुत फ्लुएंट है, उसे क्या बोलते हैं? वर्सटाइल, एक्सपर्ट, बाइलिंगुअल या नॉलेजेबल। वर्सटाइल मतलब क्या होता है? वर्सटाइल मतलब होता है बहुमुखी, एक्सपर्ट विशेषज्ञ, बाइलिंगुअल द्विभाषी, नॉलेजेबल मतलब होता है जानकारी रखने वाला। सो, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर जो हो जाएगा सी इज करेक्ट हो जाएगा। बाइलिंगुअल कहते हैं, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो दो लैंग्वेज में फ्लुएंट रखता हो, दो भाषा जिसको आती हो, उसे क्या बोलते हैं? Bilingual. Okay, next, One who one who eats human flesh, मतलब जो ह्यूमन फ्लेश को खाता हो, जो मनुष्य का मांस खाता हो, उसे क्या बोलते हैं? मैन ईटर, कैनिबल, बीस्ट या सवेज। तो मैन ईटर मतलब होता है आदमखोर, और कैनिबल मतलब होता है नरभक्षक, बीस्ट मतलब होता है जानवर, सवेज मतलब होता है असभ। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाएगा हमारा बी इज करेक्ट हो जाएगा। ये इजी भी था। Next, the the quality of being politely firm and demanding क्या कहलाता है? मतलब विनम्रता पूर्वक दृढ़ और मांग करने का जो गुण है वो क्या कहलाती है? असर्टिव या फिर बॉशी या फिर एग्रेसिव या फिर लॉर्डी। तो यहाँ पे जो बॉशी है, बॉशी मतलब होता है दबंग टाइप का, जिसे कहते हैं ना बॉशी गर्ल, दबंग टाइप का। और एग्रेसिव आक्रामक, लॉर्डी स्वामी। सो यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, असर्टिव। ओके, मतलब कोई भी चीज़ विनम्रता पूर्वक दृढ़ और मांग करने की जो गुण कहलाती है वो असर्टिव कहलाता है। Next, a person who believes in the total abolition of war, मतलब एक व्यक्ति जो युद्ध को, युद्ध के पूर्ण अंत में विश्वास रखता हो, वॉर के टोटल एबोलिशन में क्या रखता हो, बिलीव रखता हो, उसे क्या बोलते हैं? बेलिकोज या पैसिफिस्ट या फ्लॉटिस्ट या फैटलिस्ट। बेलिकोज मतलब होता है लड़ाकू, ये भी आपका बहुत अच्छी मीनिंग है, लड़ाकू। और पैसिफिस्ट मतलब होता है शांतिवादी। फ्लोटिस्ट मतलब होता है बांसुरी वादक, मतलब जो बांसुरी बजाता हो। फैटलिस्ट मतलब होता है भाग्यवादी। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाएगा कि एक व्यक्ति है जो क्या कर रहा है, युद्ध के टोटल एबोलिशन से, टोटल एबोलिशन में विश्वास रखता हो, मतलब युद्ध के पूर्ण अंत में विश्वास रखता हो, उसे बोलते हैं पैसिफिस्ट। ठीक है, ये जो बैलिकुज नहीं है तो बैलिकुज लड़ाकू है जो लड़ने में विश्वास रखता हो, बट यहाँ पे आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। Next, a vehicle for carrying a dead body is called, मतलब एक मृत शरीर को ले जाने वाले व्हीकल को क्या कहते हैं, वाहन को क्या कहते हैं जो डेड बॉडी लेके जाती है? हियर्स, ट्रीटमेंट, क्योर, वेलबीइंग। तो हियर्स ट्रीटमेंट सभी को पता है, उपचार, क्योर मतलब भी इलाज होता है, वेलबींग मतलब होता है कल्याण। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, हियर्स कहलाता है। मतलब एक ऐसा व्हीकल, एक ऐसा, एक ऐसी गाड़ी, एक ऐसा वाहन जो डेड बॉडी को ले जाता है उसे क्या बोलते हैं? Hearse. Next, witty, witty ready replies, मतलब मजाकिया तैयार जवाब क्या कहला, क्या कहलाता है? रिपार्टी, रिटोरिक या पंस या रिफरेंस। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है रिटोरिक्स मतलब क्या होता है? बयानबाजी, पंस बाजी या दाव होता है, रिफरेंस मतलब होता है कोई चीज़ बचना या परहेज करना, रिपार्टी मतलब होता है हाजिर जवाबी। सो यहाँ पे ए इज़ करेक्ट हो जाएगा। ओके, ए इज़ करेक्ट हो जाएगा। Next, Very very delicate and beautiful मतलब बेहद नाजुक और खूबसूरत क्या कहलाता है? एग्जिक्विज एग्जिक्विज या फिर रिक्विजिट या फिर एग्जाम्पलरी या फिर रेस्प्लेंडेंट क्या कहलाता है? तो जो आपका एग्जिक्विजिट है ये उत्तम होता है, रिक्विजिट मतलब होता है आवश्यक, और एग्जाम्पलरी मतलब सभी को पता है, और रिस्प्लेंडेंट मतलब क्या होता है? बड़ा चमकीला खूबसूरत जिसे बोलते हैं। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा डी हो जाएगा, रिस्प्लेंडेंट बोलते हैं, मतलब बेहद नाजुक और खूबसूरत चीज़ों को क्या बोलते हैं? Resplendent. Next, a school boy who cuts classes frequently is a, मतलब एक स्कूल का लड़का जो अक्सर क्या करता है, क्लासेस को कट करता है, जाता ही नहीं है, क्लासेस बंक कर देता है, उसे क्या बोलते हैं? ट्रूएंट या मार्टिनेंट या डिफेटिस्ट या साइकोवेंट। तो उसे क्या बोलते हैं? ट्रूएंट, उग्रदंड, मतलब यहाँ पे मार्टिनेंट मतलब क्या होता है? उग्र दंड, और डिफेटिस्ट मतलब होता है पराजित, और साइकोफेंट मतलब होता है चापलूस। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ट्रूएंट हो जाएगा। School boy who cuts classes frequently is a क्या कहलाएगा? Truant. Next, the quality of being faithful, यहाँ पे क्या कह रहा है कि वफादार होने का गुण क्या कहलाता है? जीनियसनेस, फिडिलिटी, स्केप्टिक या डिसऑनेस्ट। जीनियसनेस सभी को पता है क्या होता है, और फिडिलिटी मतलब होता है निष्ठा, स्केप्टिक मतलब होता है संदेहवादी, स्केप्टिक मतलब क्या होता है? संदेहवादी, और डिसऑनेस्ट पता ही है। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वफादार होने का गुण क्या कहलाता है? फिडिलिटी कहलाता है। करेक्ट आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। Okay okay next, one who spends money extravagantly, मतलब वह जो बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करता हो, एक्स्ट्रा खर्चा करता हो, उसे क्या बोलते हैं? स्केप्टिक, स्पेंडथ्रिफ्ट, माइजर या वेगाबाउंड। तो यहाँ पे जो आपका स्केप्टिक मतलब होता है संदेहवादी, जैसा कि अभी हमने पढ़ा। स्पेंडथ्रिफ्ट, स्पेंडथ्रिफ्ट मतलब होता है खर्चीला, माइजर कंजूस, वेगाबाउंड बहुत अच्छी मीनिंग है, इसका मतलब होता है आवारा। सो यहाँ पे मतलब जो ज़्यादा पैसे खर्च करता है उसे क्या बोलते हैं? स्पेंडथ्रिफ्ट। करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। वन मिनट, करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका बी हो जाएगा। Okay next, settlement of a dispute by the decision of a person chosen and accepted as a जज और अंपायर। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि एक जज या अंपायर के रूप में चुने गए, सॉरी यहाँ पे कह रहा है कि एक जज या अंपायर के रूप में चुने और स्वीकार किए गए व्यक्ति के निर्णय से विवाद का निपटारा क्या कहलाता है? अमेलगमेशन या एसिग्नेशन या आर्बिट्रेशन या असर्वेशन।
तो एमलगामेशन मतलब होता है क्या होता है? समामेलन। और एसिग्नेशन मतलब होता है नियुक्ति। आर्बिट्रेशन मतलब होता है मध्यस्थता करना, मध्य मतलब क्या होता है? पंच निर्णय करना या पंच फैसला करना। असर्वेशन मतलब होता है दृढ़ वचन। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा, आर्बिट्रेशन। मतलब किसी भी जज या अंपायर के रूप में चुने गए या स्वीकार किए गए व्यक्ति के निर्णय से विवाद का निपटारा क्या कहलाता है? आर्बिट्रेशन कहलाता है। Okay, next, more than is needed और वांटेड, मतलब ज़रूरत या चाहत से कोई चीज़ ज़्यादा, ज़रूरत या चाहत से ज़्यादा क्या कहलाता है? एबेंडेंट या एडवोकेट या सफिशियंट या सुपरफ्लुअस। तो ज़रूरत हो या चाहत से ज़्यादा क्या कहलाता है? सभी को पता है, ये तो इजी है। एबेंडेंट मतलब होता है प्रचुर मात्रा में, एडिक्वेट इसका मतलब होता है पर्याप्त, सफिशियंट मतलब भी होता है पर्याप्त, और सुपरफ्लुअस मतलब क्या होता है? ज़रूरत से ज़्यादा। सो यहाँ पे डी इज करेक्ट हो जाएगा। Okay, next, the extreme the extreme fondness for books is known as, मतलब यहाँ पे क्या कर रहा है कि किताबों के प्रति अत्यधिक लगाव के रूप में जाना जाता है, क्या कहलाता है? जिसको किताबों से बहुत अत्यधिक लगाव होता है, बहुत ज़्यादा लगाव होता है, उसे क्या कहते हैं? बिबिलियोमेनिया, पायरोमेनिया, क्लेप्टोमेनिया या फिर एग्रोमेनिया। तो जहाँ पे वर्ड मेनिया आ जाता है ना, मेनिया ये आपका रूट वर्ड है, मेनिया मतलब होता है पागल, पागलपन। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, किसी भी वर्ड के लास्ट में मेनिया लग गया तो समझो वो पागलपन की बात कर रहा हो, बहुत अत्यधिक पागलपन की बात कर रहा हो। ओके, तो यहाँ पे जिसको किताबों से बहुत अत्यधिक लगाव है उसे क्या कहते हैं? बिबिलियोमेनिया। पहले हम चारों ऑप्शन जान लेते हैं कि चारों ऑप्शन का क्या मतलब है। बिबिलियोमेनिया मतलब होता है, इसको छोड़ते हैं अभी। पायरोमेनिया मतलब होता है जलने की उत्सुकता, उत्सुकता वाला व्यक्ति, मतलब जिसको बहुत ज़्यादा जलन की, जलन का पागलपन हो, बहुत ज़्यादा जलन करने वाला पागलपन हो। क्लेप्टोमेनिया मतलब चोरी करने की आदत जिसको हो, चोरी करने का पागलपन हो, मतलब एक ऐसा व्यक्ति, उसमें एक ऐसी स्थिति होती है वो कोई भी वस्तु चुराता है, उसको चुराने की प्रवृत्ति होती है, मतलब उसको चुराने की आदत ही रहती है, भले उस वो चीज़ उसके काम की हो चाहे ना हो, इसको बोलते हैं क्लेप्टोमेनिया। मतलब वो चुराने की उसकी आदत ही होती है, उठा ही लेगा, कहीं जाएगा तो कुछ ना कुछ, भले उसके काम की हो चाहे ना हो, उसके अंदर ये, इसे बोलते हैं क्लेप्टोमेनिया। एग्रोमेनिया क्या होता है? अकेले रहने का जो पागलपन होता है, अकेले रहने की जो इच्छा होती है उसे बोलते हैं एग्रोमेनिया। पैरोमेनिया मतलब होता है जलने की, जिसके अंदर जलने की, दूसरे को देख के जलने वाला जो पागलपन होता है उसे बोलते हैं। बिबिलियोमेनिया मतलब होता है किताबों से प्रेम करने वाला। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। Okay, next, Ability to go on in spite of difficulties, मतलब कठिनाइयों के बावजूद आगे बढ़ने की क्षमता क्या कहलाती है? डेलीरियस या डिजायरस या परसिवेरेंस या परवेसिव। तो डेलीरियस जो होता है प्रलाप, और डिजायरस सभी को पता है। परसिवेरेंस मतलब क्या होता है? दृढ़ता, और परवेसिव मतलब होता है व्यापक। तो यहाँ पे पूछ क्या रहा है? कह रहा है कि कठिनाइयों के बावजूद आगे बढ़ने की जो क्षमता वो क्या कहलाती है? परसिवेरेंस कहलाती है, मतलब दृढ़ निश्चय। नेक्स्ट नेक्स्ट है number of ships, vehicles etcetera travelling together under escort, मतलब अनुरक्षण के तहत एक साथ यात्रा करने वाले जहाज़ों, वाहनों आदि की संख्या क्या कहलाती है? रेटिन्यू, फ्लीट या पॉस या फिर कॉन्वे। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? रेटिन्यू या फ्लीट या पॉसी या फिर कॉन्वे। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर यहाँ पे कॉन्वे हो जाएगा। कॉन्वे मतलब क्या होता है? काफिला। रेटिन्यू मतलब क्या होता है? परिचारक वर्ग। फ्लीट मतलब होता है बेड़ा, और पॉसी मतलब होता है दल, कॉन्वे मतलब होता है काफिला। तो यहाँ पे डी इज़ करेक्ट हो जाएगा। मतलब अनुरक्षण के तहत मतलब एस्कॉर्ट के अंडर एक साथ यात्रा करने वाले जहाज, वाहनों आदि की संख्या क्या कहलाती है? काफिला ही कहलाती है, convoy. Next, an instrument for measuring wind pressure, मतलब हवा के दबाव को मापने के लिए एक उपकरण क्या कहला क्या कहलाता है? मैनोमीटर, माइक्रोमीटर या टेम्परेचर या बैरोमीटर। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? करेक्ट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, बैरोमीटर कहलाता है। ओके, मैनोमीटर क्या होता है? एक ऐसा यंत्र जिसमें दबाव को मापा जाता है, दबाव को मापा जाता है। टेम्परे माइक्रोमीटर क्या होता है? सूक्ष्म मापी यंत्र होता है। टेम्परेचर मतलब होता है तापमान, और बैरोमीटर मतलब होता है जिसमें वायुमंडल के दबाव को मापा जाता है। ओके, सो यहाँ पे डी इज करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, टू डिस्ट्रॉय कम्प्लीटली मतलब पूर्ण विनाश करना पूरी तरह से। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? ओके, तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि टू डिस्ट्रॉय कम्प्लीटली पूर्ण विनाश करना क्या कहलाएगा? एनिहिलेट या रिहेबिलिटेट या इनकैपासिटेट या फिर डिसलोकेट। तो एनिहिलेट मतलब होता है विनाश करना, मिटा देना। रिहेबिलिटेट मतलब होता है पुनर्वास करना या पुनः स्थापित करना। इनकैपेसिटे इनकैपासिटेट मतलब होता है अक्षमता, और डिसलोकेट मतलब होता है अस्त व्यस्त कर देना। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, annihilate. Okay, next, To die in water or any other liquid because one is unable to breathe क्या कहलाता है? सिंक, ड्रोन, फ्लाउंडर या फाउंडर। मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि कोई एक पानी या तरल में सांस न लेने पा, न लेने पाने के कारण मर जाना। मतलब कोई है जो पानी या फिर अदर लिक्विड में मर जाता है और सांस, क्या रीजन रहता है? सांस ना लेने के कारण, उसे क्या कहते हैं? सिंक, ड्रोन या फ्लाउंडर या फाउंडर। तो सिंक मतलब भी होता है डूबना, ड्रोन मतलब भी होता है डूबना, फ्लाउंडर मतलब फ्लाउंडर, फ्लाउंडर मतलब होता है कीचड़ में तड़फड़ाना, फाउंडर मतलब होता है संस्थापक। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ड्रोन हो जाएगा। ड्रोन जब कोई पर्सन डूबता है, डूब के मरता है तो हम ड्रोन लगाते हैं पर्सन के लिए, और जब कोई नॉन लिविंग चीज़ डूबती है जैसे जहाज़ वगैरह डूब गया तो सिंक लगाते हैं डूबने के लिए यहाँ पे। बट यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा बी हो जाएगा। Okay, next, a list of books available in a library, मतलब लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में उपलब्ध पुस्तकों की सूची क्या कहलाती है पुस्तकालय में? बैकलिस्ट या इंडेक्स या कैटलॉग या बिब्लियोग्राफी। तो बैकलिस्ट मतलब होता है पिछली सूची, इंडेक्स मतलब होता है सूचकांक, कैटलॉग मतलब होता है सूची और बिब्लियोग्राफी मतलब होता है ग्रंथ सूची। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा catalogue. Okay, next, one who performs daring gymnastic feast feats sorry feats, मतलब किसी यहाँ पे क्या कह रहा है कि वह जो साहसी जिम्नास्टिक करतब करता हो, साहस से जिम्नास्टिक करतब करता हो, उसे क्या बोलता है? एक्रोबेट या कंजू कंजुअरर या एथलीट या जगलर। तो यहाँ पे एक्रोबेट मतलब क्या होता है? एक्रोबेट मतलब होता है कलाबाज, कंजुरर मतलब क्या होता है? जादूगर, एथलीट मतलब होता है व्यायामी या खिलाड़ी, जगलर मतलब होता है बाजीगर। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा acrobat. Okay, next, customs and habits of a particular group, मतलब किसी विशेष ग्रुप के रीति रिवाज और आदतें क्या कहलाती हैं? मोड्स, ट्रेडिशंस, राइट्स या रिचुअल्स। मोड्स मतलब क्या होता है? रस्म रिवाज। ट्रेडिशन मतलब क्या होता है? परंपराएं। राइट्स मतलब क्या होता है? संस्कार। और आपके रिचुअल्स मतलब होता है अनुष्ठान। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा ए हो जाएगा, मोड्स कहलाता है। मतलब किसी पर्टिकुलर ग्रुप के रीति रिवाज और आदतें क्या कहलाती हैं? Modes. Next, to bite like a rat, चूहे की तरह काटना क्या कहलाता है? स्प्लिट या नौ या च्यू या कट। तो स्प्लिट मतलब होता है विभाजित करना कोई चीज़, और नौ मतलब होता है कुतरना, च्यू मतलब चबाना, कट मतलब काटना। तो आंसर तो पता ही चल गया होगा, नौ। Next, A style in which a writer makes display of his knowledge, मतलब एक ऐसा स्टाइल, एक ऐसी शैली जिसमें एक लेखक अपने ज्ञान का प्रदर्शन करता हो, क्या कहलाता है? आर्टिफिशियल, शोवी, ऑर्नेट या पेडेंटिक। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? आर्टिफिशियल मतलब होता है कृत्रिम, शोवी मतलब होता है दिखावटी, और ऑर्नेट मतलब होता है अलंकृत, और पेडेंटिक मतलब होता है पांडित्य प्रदर्शक। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा डी हो जाएगा। ओके, यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? D. Next, liable to easily broken, मतलब आसानी से कोई चीज़ आसानी से तोड़ा जा सकता है, उसे क्या बोलते हैं? वीक, ब्रिटल या थिन या हार्ड। तो वीक मतलब होता है कमज़ोर, ब्रिटल मतलब होता है भंगुर, थिन मतलब होता है पतला, हार्ड मतलब होता है कठोर। तो यहाँ पे कोई चीज़ हम ईजिली तोड़ते हैं, कोई चीज़ आसानी से अगर तोड़ा जा सकता है उसे क्या बोलते हैं? ब्रिटल बोलते हैं। Next, one who is out to destroy the government, मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि वह जो सरकार को गिराने पर उतारू हो उसे क्या, क्या बोलते हैं? अनार्किस्ट, विलन, क्रिमिनल, एनिमी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा ए ही हो जाएगा, बाकी तो कुछ इसमें है नहीं। विलन तो होगा ही नहीं, ना ही एनिमी है, ना ही क्रिमिनल, तो यहाँ पे ए इज करेक्ट हो जाएगा, यानी कि अराजकतावादी। Next, one who loves all mankind, मतलब वह जो सभी मानव जाति से प्यार करता हो, तो उसे क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, फिल रूट वर्ड है फिल, फिल मतलब होता है टू लव। ओके, तो और मीशो मतलब क्या होता है? टू हेट। ये इसका क्या है? और मेनिया मतलब होता है पागलपन। ये सब रूट वर्ड है, याद रखिएगा। मेनिया मतलब होता है पागलपन। जहाँ पे लग जाए मीशो का यानी कि नफरत करना, जहाँ पे फिल आ जाए वहाँ पे समझ जाओ कि वहाँ पे प्यार करना है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि वह जो ऑल मैन काइंड से प्यार करता है उसे क्या बोलते हैं? फिलोलॉजिस्ट या फिलोसोफर या फिलेंथ्रोपिस्ट या फिलेटलिस्ट। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फिलाटलिस्ट। तो यहाँ पे फिलोलॉजिस्ट मतलब होता है भाषाविद, और आपका फिलोसोफर दार्शनिक, फिलेंथ्रोपिस्ट मतलब परोपकारी, और आपका फिलेटलिस्ट मतलब होता है डाक टिकट इकट्ठा करने वाला। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? फिलेंथ्रोपिस्ट। फिलोलॉजिस्ट मतलब जो भाषाविद हो, भाषा से जो प्यार करता है उसे बोलते हैं। यहाँ पे सी हो जाएगा आपका आंसर, यहाँ पे क्या हो जाएगा? C. Okay, next, a person who can not make a mistake, ये तो बहुत ईजी है। एक व्यक्ति जो कभी गलती नहीं कर सकता उसे क्या बोलते हैं? इनएक्सप्लिकेबल, इनएविटेबल या इंडिस्पेंसेबल या इनफैलिबल। तो इनएक्सप्लिकेबल मतलब होता है अकथनीय, इनएविटेबल मतलब होता है अपरिहार्य, इंडिस्पेंसेबल मतलब होता है अपरिहार्य, और इनफैलिबल मतलब होता है अचूक, जिससे गलतियां नहीं हो सकती हैं। सो डी इज करेक्ट हो जाएगा। Okay, next and last question है, ये बहुत ईजी है, ये भी रिपीट हो गया है। One who eats human flesh, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? कैनिबल।
ओके, कॉर्निवोर मतलब क्या होता है? मांसाहारी। हर्बीवोर मतलब क्या होता है? शाकाहारी। ग्लटन ये अच्छा वर्ड है, ये भी आपका वन वर्ड में पूछा जाता है। पेटू, जो ज़्यादा खाना खाता हो, पेटू टाइप का, हर वक्त खाता रहता हो, कुछ भी हो। और कैनिबल मतलब होता है नरभक्षी, तो यहाँ पे आपका डी सही हो जाएगा। ये रिपीट हो गया है थर्टी क्वेश्चन, तो ये आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो इसमें हमने थर्टी ही वन वर्ड रखे थे। आपको कैसे लगे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अपना स्कोर ज़रूर लास्ट में बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं उनका नाम ज़रूर बताऊंगी जो आज के वीडियो में, आज की क्लास में अपना स्कोर बताएंगे। आपने इसने कितने स्कोर आपने प्राप्त किए हैं ये अपना ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching. Channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसका पीडीएफ चाहिए तो आप Hina English Classes से टेलीग्राम पर ज्वाइन हो सकते हैं। Thank you, thank you for watching.